चैप्टर टू देख रहे हैं measurement and system of units. Measurement और सिस्टम ऑफ Units की बात करेंगे आज। अब हमारे आसपास बहुत सारी चीज होती है, कुछ आपकी उसमें नेचुरल है, कुछ हमारी बनाई हुई है यानी कि मैन मेड है, आर्टिफिशियल है। तो कोई भी फिनोमेना या एक्टिविटी हो रही है, इसके लिए हमारे पास या हमारे पास ऐसी कई चीजें होनी चाहिए जिससे हम मेजर कर सकें। अलग-अलग फिजिकल क्वांटिटीज हैं, डिफरेंट डिफरेंट आप देखेंगे, अभी हम बहुत डिस्कस करने वाले हैं, उनका मेजरमेंट होगा। जैसे मैं अगर आपको एग्जांपल दूं कि एक फ्रूट है जो एक ट्री से गिर रहा है नीचे। अब इस फिनोमेना को अगर हम समझने की कोशिश करें तो हमको क्या चाहिए, पहले तो हमको ये ट्री, इसकी हाइट चाहिए, कितना टाइम ये जो फ्रूट है मान लीजिए ऐसे गिरता है, कितना टाइम इसको लगा ग्राउंड में पहुँचने के लिए, क्या स्पीड है इस फ्रूट की। तो इन सब सवालों का जवाब देने के लिए हमारे पास डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस, फिर टाइम और कितना वेट था उसका, कितना मास था। तो डिस्टेंस, टाइम और मास, इनको एक्यूरेटली रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास कोई ना कोई फिजिकल क्वांटिटीज चाहिए। तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए, उसका अनुमान लगाने के लिए, उसको कंप्यूट करने के लिए ये हमारे पास पहले तो यूनिट होनी चाहिए, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो इस डिस्कशन में हम फिजिकल क्वांटिटीज का बात की बात करेंगे, कैसे उसको मेजर करेंगे, कैसे डिफरेंट Units हैं उनको हम डिफाइन करेंगे, और ये भी देखेंगे कि कौन-कौन से एरर्स हो सकते हैं यदि हम इन, इन, ये तो कुछ हमने दी हैं और भी आएँगी, इन फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करेंगे तो क्या-क्या एरर्स हो सकती हैं, क्या-क्या उसमें कमियाँ दिक्कतें हो सकती हैं। किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट क्या होगी, किसी भी क्वांटिटी का जो स्टैंडर्ड मेजर है, एक स्टैंडर्ड मेजर हम कहते हैं कि देखिए साहब हम सत्तर किलो के हैं, सिक्सटी केजीज के हैं, तो हम केजी बोलते हैं। आपने किसी को सुना कि मैं इतने मिलीग्राम का हूं? किसी को, किसी को नहीं सुना होगा कि वेट आप किसी का भी पूछेंगे तो वो कहेगा आ, मैं इतने मिलीग्राम का, कभी नहीं सुना होगा। किसी ने कहा हाइट क्या है मेरी, तो किस आप बोलेंगे इतना five feet eight inches, nine inches, या आप सेंटीमीटर में पूछ लेंगे। आपने किसी से पूछा और उसने कहा मेरा मिलीमीटर्स में है, किसी ने नहीं कहा होगा। तो एक स्टैंडर्ड मेजर होता है, जो मेजर है यूनिट का वो बहुत डेफिनेट होना चाहिए और अनएम्बिगुअस होना चाहिए, यानी कि एक यूनिट दो चीजों को रिप्रेजेंट ना करे या दोनों दो चीजें एक ही यूनिट पे डिपेंडेंट ना हो, एकदम क्लियर हो ये इसके लिए है, केजी है वेट के लिए। अगर आप टाइम की बात करें सेकंड हो सकता है, आपका आवर हो सकता है। यूनिट इस तरीके की होनी चाहिए।
उसका मेजर समय के और परिस्थितियों के हिसाब से चेंज ना हो। और यदि हमने एक यूनिट को डिफाइन किया किसी भी फिनोमेना को लेके तो फिनोमेना परमानेंट होना चाहिए और फिनोमेना ना चेंज हो। फिनोमेना को चेंज हो गया, पता चला यूनिट भी चेंज हो जाए और या फिर यूनिट वही रहे, फिनोमेना चेंज हो जाए। तो जो रेप्लिका है, प्रोटोटाइप, यानी कि एक चीज का जो अनुमान है, प्रारूप है किसी भी यूनिट का, उसको आप रिप्रोड्यूस कर सके और वो आपके पास इजीली अवेलेबल हो। कैसे हम फिजिकल क्वांटिटीज की यूनिट देखेंगे और क्या सिस्टम होते हैं इस यूनिट के। फिजिकल क्वांटिटी की सीमा नहीं है, बहुत सारे हैं ये, लेकिन शुरुआत में अगर हम केवल लिमिटेड मिनिमम कुछ नंबर लें फिजिकल क्वांटिटीज के, जिसके लिए हम यूनिट डिफाइन कर लें, और फिर इन यूनिट को डिफाइन करके हम आगे और डिफाइन करें। जैसे हमने कहा किलोग्राम, ग्राम से शुरू करते हैं, किलोग्राम हो जाएगा, राइट। उसके बाद और वेट बढ़ा सकते हैं, ग्राम को नीचे कर सकते हैं, मिलीग्राम कर सकते हैं, और भी माइक्रोग्राम कर सकते हैं। तो हम शुरुआत किसी एक चीज से करते हैं, थोड़ी सी चीजें लेंगे, उसके बाद उनको देखिएगा जोड़ जोड़ के हम कैसे बनाएंगे। तो जो जो मिनिमम फिजिकल क्वांटिटीज है, इसको हम कहेंगे फंडामेंटल क्वांटिटी, जो हमने कम कम ली है शुरुआत में, और उसके बाद इन यूनिट, उनकी units को हम कहेंगे फंडामेंटल या बेस यूनिट। फिर समझिएगा, जो फिजिकल क्वांटिटीज जो हम शुरुआत में लेंगे उनको फंडामेंटल क्वांटिटीज कहेंगे और उन units को हम कहेंगे फंडामेंटल units. अब बाकी जो भी फिजिकल यूनिट है, इन फंडामेंटल units को मिलाएंगे और बताएंगे। जो आगे हमारी निकल के आएंगी इस फंडामेंटल यूनिट क्वांटिटीज से बनके, उन्हें हम कहेंगे डिराइव्ड फिजिकल units या डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज। क्वांटिटी को कहेंगे डिराइव्ड है ये, और units को कहेंगे कि ये डिराइव्ड units है। तो अलग-अलग सिस्टम अलग-अलग समय के हिसाब से अलग-अलग सिस्टम आए इनको समझने के, इनको डिफाइन करने के। एक एक करके मैं बताता हूं। एफपीएस सिस्टम, ये ब्रिटिश सिस्टम था। एफ का मतलब इसमें फुट है, पी का मतलब पाउंड है, एस का मतलब सेकंड है। फिर सीजीएस आया, ये है, ऐसा आया नहीं, मतलब आए और रह गए, अभी तक है। सी से सेंटीमीटर, जी से ग्राम, एस से सेकंड। एमकेएस की बात करें तो मीटर, किलोग्राम, सेकंड। एमकेएस है मीटर, किलोग्राम, सेकंड और ampere. SI units, SI system, इसमें सात बेस units हैं। इन सबको आप समय समय पे देखेंगे, मैं बताऊंगा इनके बारे में। एसआई सिस्टम यूनिट, ये एक इंटरनेशनली एक्सेप्टेड जनरलाइज सिस्टम है। The international system of units, जो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ units है, उन्होंने एक्सेप्ट किया 1971 में, 1971 में।
जनरल कॉन्फ्रेंस जो वेट और मेजर की हुई और लीडरशिप जिनकी थी वो थे International Bureau of Weights and Measures, ये फ्रांस के पेरिस शहर में लोकेटेड थे। सात क्वांटिटीज को फंडामेंटल क्वांटिटीज लिया गया कि देखिए साहब ये सात को हम फंडामेंटल लेते हैं और इनका पहले हम जानकारी लेते हैं, इनके बारे में समझते हैं, फिर आप देखेंगे कि कैसे हम इनको जोड़ जोड़ के हम फाइनल कोई भी यूनिट बना सकते हैं। तो इस डिस्कशन में, इस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ डिस्कशन हुआ, उसके बाद लेंथ, बेस क्वांटिटी लेंथ थी, इसको कहा गया हम मीटर लेंगे, सिंबल इसका एम दिया। अब इस सिंबल को बहुत ध्यान से दिमाग में, दिल में उतार लीजिए, उसका कारण यह है कि इन्हीं से आगे हमारी चीजें बनने वाली। मीटर ये लेंथ है उस पाथ का जो लाइट ट्रेवल करती है वैक्यूम में इतने टाइम इंटरवल में, बड़ा, बहुत बड़ा नंबर है तो उसको समझिएगा। इतने टाइम यानी कि this one by two nine nine seven nine two four five eight कितना हुआ इस इतने सेकंड में, जितना लेंथ लाइट ट्रेवल करती है वैक्यूम में, उसे ही हम लेंथ ले रहे हैं। मास के बारे में बात करें तो किलोग्राम केजी, किलोग्राम क्या है, ये इंटरनेशनल प्रोटोटाइप जो किलोग्राम का है, यानी कि प्लैटिनम इरिडियम अलॉय सिलेंडर जो कहां रखा गया है, अभी हमारी बात हुई पेरिस फ्रांस, तो International Bureau of Weight and Measures में जो रखा गया है उसका वेट है। सेकंड टाइम के लिए सेकंड एस कहा गया, बस इस पे ध्यान दीजिएगा आप, क्योंकि आगे चल के यही चीजें काम आने वाली है, इसी के बारे में हम बात करेंगे, बाकी तो अभी डिस्कशन है। सेकंड, जो सेकंड है वो ड्यूरेशन है nine one nine two six three one seven seven zero periods का। किसका? पीरियड्स। उस रेडिएशन का जब ट्रांजिशन होता है दो जो हाइपरफाइन लेवल है सीजियम 133 एटम का, राइट, जब जो टाइम आ रहा है यानी कि जो सेकंड है वो ड्यूरेशन है इन इतने पीरियड्स का, दो हाइपरफाइन लेवल्स यानी कि ग्राउंड स्टेट से हाइपर लेवल पे जब आप जो caesium C S one three three atom इसका ट्रांजिशन होता है तो रेडिएशन का जो टाइम है वो इसमें बताया गया। इलेक्ट्रिक करंट की बात करें, एम्पियर कैपिटल ए इसको लिखा गया है, माना गया है। तो एम्पियर क्या हुआ, ये करंट है, कांस्टेंट करंट है। यदि दो बिल्कुल सीधे पैरेलल कंडक्टर्स जो कि इनफाइनाइट लेंथ के होंगे, जिनका नेग्लिजिबल बिल्कुल क्रॉस सेक्शन जीरो की तरह होगा, यानी बिल्कुल कम होगा, एक मीटर ये दूरी पे रखे गए हैं वैक्यूम में जहां कुछ भी ना हो, तो और उनके बीच में जो फोर्स लग रहा है वो है दो इंटू दस की घात minus seven, two into ten to the power minus seven newton per metre length. Nineteen forty eight में बताया गया है इसको, आज भी हम इसको मानते हैं।
केल्विन के ये थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर है। ये फ्रैक्शन है one by two seventy three point one six thermodynamic temperature पानी के ट्रिपल पॉइंट का केल्विन। कितना सब्सटेंस है उसको हमने नापा, जाना मोल से। एमओएलई एमओएल यूज़ करेंगे। मोल वो अमाउंट है सब्सटेंस का किसी सिस्टम में, जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्री एंटिटीज है। जो एलिमेंट्री एंटिटीज क्या है? एटम्स। किसमें? 0.012 किलोग्राम कार्बन 12 एक मोल हो गया है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसको कहा गया कैंडेला सीडी सीडी ये ल्यूमिनस इंटेंसिटी है किसी एक डायरेक्शन में। ये ल्यूमिनस इंटेंसिटी है किसी डायरेक्शन में किसी सोर्स की जो एमिट कर रहा है या प्रज्वलित कर रहा है, छोड़ रहा है मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन फ्रीक्वेंसी जिसकी है 540 इंटू दस की घात बारह, five forty into ten to the power twelve hertz, और जिसकी रेडिएशन इंटेंसिटी के इस डायरेक्शन में one by six eight three watt per steradian है। ये केवल जानकारी के लिए है, इसको ना भी जाने तो कोई बात नहीं, लेकिन इनको समझें। ये डेफिनेशन या जब मोल हम यूज़ करते हैं तो एलिमेंट्री क्वांटिटी बतानी पड़ेगी आपको। जैसे मोल एटम का होगा, मोल होगा मॉलिक्यूल्स का, आयन का, इलेक्ट्रॉन्स का, ये इसके साथ आपको बताना पड़ेगा। डिराइव्ड Units क्या है? बेसिक यूनिट हमने ली, हमने कहा सात बेसिक यूनिट है। उसके अलावा जितनी भी यूनिट आ रही हैं, या तो वो बेसिक यूनिट हो, वो भी डिराइव्ड हो जाएँगी। कैसे? उनको कंबाइन करेंगे। इन सात बेस यूनिट के कॉम्बिनेशन में SI unit, standard international unit, इनको कंबाइन करके जो दूसरी चीजों की यूनिट आएगी उसे हम डिराइव्ड यूनिट कहेंगे। अब एग्जांपल देखिए, एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है मास टी, यानी एक्सेलरेशन की अगर हम बात करें, ये displacement d by t square, d equal to a t square, s equal to a t square. आपको याद होगा s equal to u t plus half a t square, ठीक है। हमने कहा इसी से हमने लिया, दो चीजों को जोड़ रहे हैं तो सेम यूनिट होगी, ये भी आप मैं आगे मैं बताऊँगा, लेकिन फिलहाल के लिए आप दो चीजें तभी जोड़ सकती हैं जब उनकी यूनिट सेम हो। हाफ तो कांस्टेंट है तो ए टी स्क्वायर हो गया। अगर आपको एक्सेलरेशन निकालना है तो एस बाई टी स्क्वायर कर दीजिए, यानी डिस्प्लेसमेंट बाई टी स्क्वायर, है ना। डिस्प्लेसमेंट यानी कि डिस्टेंस है, राइट, डिस्प्लेसमेंट है। इसके लिए क्या यूनिट यूज करेंगे आप?
मीटर यूज़ करेंगे। अभी अभी हमने बात की कि हम मीटर में नापते हैं इसको तो मीटर कर दीजिए। टी है, टाइम के लिए क्या यूज़ करेंगे? एस, और स्क्वायर है तो एस स्क्वायर कर दीजिए। अब जब कोई भी पावर ऊपर जाता है तो क्या होता है? नेगेटिव हो जाता है। तो ये क्या होगा? एम एस ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। यानी एम एस एम एस की power minus two, M S की पावर माइनस टू, किसकी यूनिट हुई है? एक्सेलरेशन की। कहाँ से आई? बेसिक यूनिट से आई। बेसिक यूनिट formula एक्सेलरेशन का हमें पता है, displacement by time square. Displacement metre में, टाइम एस क्योंकि स्क्वायर है, स्क्वायर कर दिया, एस स्क्वायर ऊपर आया, एस की घात माइनस टू हो गया। इसको बताना इसलिए आवश्यक है क्योंकि यहीं से सारी चीजों की शुरुआत होगी, इसी से आप अपनी यूनिट निकालेंगे। एक और एग्जांपल देता हूं आपको, वर्क का, वर्क की यूनिट देखिए। वर्क क्या होता है? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वर्क। ये formula हम देख चुके हैं, नहीं भी देखे तो कोई बात नहीं, अभी सीख लीजिए। फोर्स क्या है? फोर्स है मास इंटू एक्सेलरेशन, राइट। अब और भी यूनिट है हमारे पास फोर्स की। अभी हम जब मानते हैं कि फोर्स की यूनिट है, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, kilogram metre, right, by S square. मैंने अभी बताया मास इंटू एक्सेलरेशन होता है फोर्स। मास हमने यहां लिख दिया केजी में, एक्सेलरेशन अभी अभी हमने निकाला एम एस की पावर माइनस टू, यानी कि एम बाय एस स्क्वायर, यही तो था। अब डिस, डिस्प्लेसमेंट भी मल्टीप्लाई करते हैं, इंटू एम कर दें, क्या क्या हो गया? किलोग्राम ये metre, metre by second square और ये मीटर। तो इसमें केजी एस स्क्वायर को तो ऊपर ले आएंगे, एस की पावर माइनस टू, मास दो बार हो गया तो एम स्क्वायर कर देंगे, ये एम स्क्वायर हो गया, KG metre square S minus two, S की पावर माइनस टू, ऐसे निकालेगा ये। अब कुछ सप्लीमेंट्री units है, सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटीज, उनके यूनिट और सिंबल। जैसे सप्लीमेंट्री फिजिकल क्वांटिटी है प्लेन एंगल थीटा, इसका एसआई यूनिट है रेडियन, इसको हम बोलेंगे आरएडी। है क्या ये? ये रेशियो है, सर्कल के हिसाब से सीखें इसको। रेशियो है जो आर्क की लेंथ है, ये आर्क की लेंथ है, रेडियस ऑफ सर्कल ये है, ये एल है, ये एंगल जो होगा इसको हम कहेंगे थीटा। थीटा होगा एल बाय, ये आर्क एल हो गया, आर रेडियस हो गया, एल बाय आर, इसको हम ए और बी मान लें, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक L, A B by R. तो एक रेडियन को डिफाइन करेंगे हम एंगल जो सबटेंड कर रहा है आर्क जिसकी लेंथ इक्वल है किसके, रेडियस के बराबर। एक डिग्री ध्यान रखिएगा पाई बाय वन एटी रेडियन होता है, या एक, या दूसरे तरीके से कहें तो एक रेडियन होता है वन एट्टी बाय पाई डिग्री के।
तो इस तरीके से समझिए इसको, ये आपका एल है या ए बी है, ये आर है, वही हमने अभी सीखा। सॉलिड एंगल की बात करें तो इसकी यूनिट हम एस आर लेंगे और इसका सिंबल एस आर लेंगे, यूनिट इसकी है स्टेरेडियन। स्टेरेडियन क्या होता है? अब सॉलिड एंगल की बात करें, ये तो एक सर्कल था। अगर हम स्फीयर की बात करें, बिल्कुल बॉल की तरह ढूंढें, बॉल की तरह समझें, तो जो रेशियो है एरिया इंटरसेप्ट हो रहा है स्फेरिकल सरफेस का, जो इस ए एपेक्स, ये पूरा हम एरिया की बात करेंगे, ये यहाँ ये एरिया सर्कल की बात करें, सर एक बात करिए, आपके पास तरबूज होता है, तरबूज का एक पार्ट काट के आप निकालते हैं, रेड रेड आता है और हम देखते हैं कि ये मीठा है कि नहीं, लाल है कि नहीं, वो एरिया हमने यहाँ से निकाला। तो जो एक एक छोटा पार्ट निकाला तरबूज से, उसको समझिएगा यहाँ पर आपका एरिया आएगा, ये इसका रेडियस है, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस सब सेम रहेगा। तो इस हम स्टेरेडियन को कहेंगे डेल्टा ए, जो कि ये वाला एरिया है, divided by R. Delta A आएगा क्योंकि ये एरिया है, यहां से यहां तक एरिया मीटर स्क्वायर में होता है, रेडियस वन मीटर में है, आपका जो स्टेरेडियन आएगा वो एक स्टेरेडियन है। प्रैक्टिकल नॉर्म्स क्या है इन एसआई सिस्टम को अगर हमें यूज करना है? पहली चीज, यूनिट जो है हर एक फिजिकल क्वांटिटी की, वो हम सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। मैंने कहा था आपको कि सिंबल पर बड़ा ध्यान दीजिएगा, सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। कोई भी फुल स्टॉप उस यूनिट के अंदर, यूनिट के बाहर, यूनिट के एंड में नहीं देंगे। अगर आपने किलोग्राम कहा है तो किलोग्राम मतलब केजी, केजी डॉट नहीं होगा कुछ, there should be no dot. Symbol जो यूनिट का है उसका कोई भी प्लूरल फॉर्म नहीं होगा। अगर आप कह रहे हैं मीटर, तो हम क्या करते हैं, जब हम रनिंग लैंग्वेज में लिखते हैं, अंग्रेजी लिखते हैं, तो एम टी आर एस कर देते हैं, एम टी एस कर देते हैं, ये सब नहीं होगा। मीटर मतलब मीटर, कोई मीटर्स नहीं, ओनली मीटर। जो यूनिट है फिजिकल क्वांटिटी की, न्यूमरेटर जो ऊपर आएगा और जो डिनोमिनेटर आएगा उसको हम रेशियो के हिसाब से ही लिखेंगे। जैसे जो एक्सेलरेशन की यूनिट है वो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के स्क्वायर है, इसको हम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लिखेंगे तो भी मान्य है। एस स्क्वायर को ऊपर ले जाइए, एस की पावर माइनस टू आएगा, ये भी मान्य है। लेकिन कहीं आप ये लिखने लगे M by S by S, no, ये एक्सेप्टेबल नहीं है। जो पूरा नाम है यूनिट का, जो किसी ग्रेट साइंटिस्ट के नाम से लिया गया है, वो हम कैपिटल लेटर में नहीं लेंगे, लेकिन जो सिंबल है, सिंबल है उस यूनिट का, उसको हम कैपिटल लेटर में लेंगे।
जैसे यूनिट जो फोर्स की है, क्योंकि न्यूटन साहब से ली गई है, न्यूटन साहब को ऑनर करने के लिए हम लोगों ने ली है, उसको हम कैपिटल एन लेंगे, न्यूटन। इन साहब का नाम बहुत बड़ा है physics में, साइंस में। ऐसे ही पास्कल साहब थे, प्रेशर के लिए उनका नाम लिया जाता है, हम याद रखें उनका कंट्रीब्यूशन, क्योंकि नाम उनका है इसलिए पी ए, इसको हम कैपिटल में लेंगे। लेंथ को कैसे मेजर करेंगे? डायरेक्ट मेजर तो है आपके पास, मेजरमेंट लेंथ का करना है, जैसे मीटर स्केल है, अगर आप मीटर स्केल है तो आप बता सकते हैं टेन की power minus three, ten square, है ना, माइनस प्लस दोनों में बता सकते हैं। वर्नियर कैलिपर आपने एक्सपेरिमेंट में देखा होगा, ये हम मेजर करते हैं लेंथ को, एक्यूरेसी उसकी आती है टेन की पावर माइनस फोर मीटर तक, वहां तक वर्नियर कैलिपर से हम नाप सकते हैं। जो स्क्रू गॉज है, जो स्फेरोमीटर है, वो हम ten to the power minus five metre तक नाप सकते हैं, कितना कम डिस्टेंस है। अब इसके अलावा, इसके बियॉन्ड अगर हम नापना चाहें, जैसे एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस है, तो हमें इनडायरेक्ट तरीके इस्तेमाल करना पड़ेगा। कुछ समझते हैं कैसे करेंगे। जैसे आपको बहुत दूरी, बहुत दूर का डिस्टेंस आपको मेजर करना है, तो उसमें हम पैरेलैक्स मेथड को इंट्रोड्यूस करते हैं। जो बहुत दूरी के डिस्टेंस है, जैसे एग्जांपल लीजिए एक प्लेनेट का डिस्टेंस या स्टार का डिस्टेंस हमारे, हमारी पृथ्वी से, उसको हम पैरेलैक्स से नापेंगे, जांचेंगे। कैसे? अगर आपको एक डिस्टेंस डी नापना है, ये हमारा अर्थ है, ये प्लेनेट है, इसका डिस्टेंस यहां से यहां तक ये डी नापना है आपको, ये डी आप देख पा रहे हैं। अब इसको देखिए, ऑब्जर्वेशन के दो एस्पेक्ट हो सकते हैं, यहां से भी नाप सकते हैं, यहां से भी नाप सकते हैं, है ना। और ए और बी आपको मिल गया अर्थ पे, और डायरेक्शन है ऑब्जर्वेशन का, इस डिस्टेंस स्टार से हमको फिक्स करना पड़ेगा। जैसे हम ऑब्जर्व करते हैं प्लैनेट, प्लैनेट पी को ए और बी साइमल्टेनियसली एक साथ, जो डायमेट्रिकली अपोजिट सिचुएटेड है, यहाँ पे डायमेट्रिक अपोजिट सिचुएटेड है, तो हमारे पास दो डायरेक्शन या दो, दो डायरेक्शन के ऑब्जर्वेशन बनेंगे, एक ए से लेकर पी तक एपी, एक बी से लेकर पी तक बीपी। तो क्योंकि जो डिस्टेंस है प्लैनेट का वो बहुत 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 बड़ा है, डायमीटर से अगर कंपेयर करें आपके अर्थ के, तो जो अर्थ का एंगल है थीटा, वो बहुत छोटा हो जाएगा, थीटा बहुत बहुत स्मॉल होगा, लेकिन ये पैरेलैक्स एंगल होगा। मैं इसकी बात कर रहा हूं, इस एंगल की बात कर रहा हूं पैरेलैक्स, क्योंकि ये बहुत बहुत दूरी पे है तो ये थीटा बहुत कम होगा, लेकिन फिर भी थीटा का अगर हम अनुमान लगाएं तो अगर अपने इसको देखें तो arc by radius, theta will be arc equal to radius. हम जाते हैं, अगर इस तरीके से बनता है तो थीटा क्या होगा, theta will be arc by radius, यानी ये आर्क है आपके पास ए बी, इसको आप एक आर्क की तरह मान लें, है ना, और आर्क की तरह मानेंगे और आर्क बाय रेडियस, ये आर्क हो गया आपका यहाँ से यहाँ तक, और रेडियस हो गया, है ना, आर्क बाय रेडियस, यानी सीधी सीधी तरीके से हम इसको नापेंगे अपने सर्कल के हिसाब से। तो ए बी बाई ए पी यानी डिस्टेंस जो ऑब्जर्वेशन है यहाँ से यहाँ तक, ये डिस्टेंस, और यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस डी का, तो आपके पास डी क्या हो जाएगा, हम इसको बी मान ले, इसको थीटा मान ले, d equal to B by theta. इस एग्जाम्पल के तहत इसको समझाता हूँ आपको। मून दो जगह से ऑब्जर्व किया गया, इसकी अपोजिट पॉइंट है ए बी अर्थ की, तो ये अर्थ है, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है। जो एंगल सबसेंड हुआ मून दो डायरेक्शन जो हमारे पास है, ये एंगल की बात कर रहा हूँ मैं, वो है one degree fifty four minute. Diameter earth का अगर दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक one point two seven six into ten to power seven metre, आपको डिस्टेंस कंप्यूट करना है मून का अर्थ से। अभी अभी हमने formula सीखा, डिस्टेंस क्या होगा, तो डिस्टेंस होगा वो होगा बी बाय थीटा, ये बी है और ये थीटा है, ये थीटा ये बी। अब हमारे पास बात ये बनती है कि जो थीटा है one degree fifty four minutes, one degree होता है साठ मिनट, साठ मिनट को फिफ्टी फोर से जोड़ दीजिए तो पूरा मिनट में आ जाएगा। वन वन फोर डिग्री है ये, one one four by sixty degree. अब इसको हमको रेडियन में चेंज करना है क्योंकि यहाँ पर ये जो एंगल है रेडियन में नापा जाता है। अब डिग्री और रेडियन का मैं कन्वर्जन अभी भी बता चुका हूँ, तो इस डिग्री को कन्वर्ट करने के लिए रेडियन में पाई बाय वन एटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपके पास ये थीटा आ जाएगा, ये आपका रेडियन में आ जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करिएगा प्लीज, पाई को ट्वेंटी टू बाई सेवन ले सकते हैं। जो बी आया वो यहाँ पर दिया हुआ है। अब डी क्या है, बी बाई थीटा, बी आपने आपको दिया गया है, थीटा भी अभी आपने निकाल लिया, दोनों को डिवाइड करिए, ये आपका बी आएगा। तो इस तरीके से डिस्टेंस निकलता है, एक पैरेलैक्स, पैरेलैक्स मेथड का तरीका है। अब मेजरमेंट जो साइज है प्लैनेट या स्टार का, वो कैसे नापेंगे, साइज भी नापना है, कैसे नापेंगे? यदि डी आपका ये डायमीटर है उस प्लैनेट का, आप यहाँ अर्थ पे हैं, इस जगह से आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, डी डायमीटर है और यहाँ से यहाँ तक एंगल जो सबटेंड हुआ वो है अल्फा, ये अल्फा हो गया। इसको हम कहते हैं एंगुलर डायमीटर, इसको हम कहते हैं एंगल डायमीटर। तो जो एंगल अल्फा है इसको हम कैसे डिटरमाइन करेंगे किसी भी लोकेशन पे यहाँ पर है अर्थ के? ये कर सकते हैं कि जो डायमेट्रिक पॉइंट इस प्लैनेट के हैं, ये पॉइंट और ये पॉइंट, इसको हम देख सकते हैं। तो ये अल्फा क्या हो जाएगा पिछले बार की तरह, पिछले बार का डिस्कशन की तरह ये अल्फा हो जाएगा, हम जानते हैं L equal to R theta होता है, एल आपका जो आर्क होती है उसकी लेंथ आर रेडियस है, थीटा थीटा है। तो इसमें अगर ये अल्फा की बात करें तो अल्फा कितना हो जाएगा? ये D by small D, small D by capital, sorry यहाँ पर लिखेंगे। अगर आप देखें theta equal to L by ना, एल क्या है इसमें आपका ये यहाँ से यहाँ तक और डी ये हो गया। अब एक डिग्री साठ मिनट के बराबर होता है, साठ मिनट को साठ से मल्टीप्लाई कर दें तो सेकंड के बराबर होता है। ये आप सीख चुके हैं, इसको आगे और बढ़ाते हैं। तो जो डी है आपका डिस्टेंस कैपिटल डी यहां से यहां तक, ये हमारे पास नोन है, डायमीटर हमारे पास नहीं है। कैसे निकालेंगे? इस formula में रखेंगे। प्रैक्टिकली ये अल्फा बहुत छोटा होता है, बहुत दूरी है ना, इसलिए छोटा होता है। एग्जाम्पल के तहत समझाता हूं। जो सन का एंगुलर डायमीटर है उसको मेजर किया गया 1920, देखिए डिग्री हो गया, मिनट हो गया, ये सेकंड है, ये सेकंड है। अब जो कैपिटल डी है सन का अर्थ से वो है 1.496 into ten to the power eleven metre. आपको डायमीटर निकालना है सन का। फिर से वही, ये अर्थ है, ये सन है, इस तरीके से नापिए इसको, बिल्कुल वही formula बनेगा। अब इन्होंने कह दिया कि एक जो सेकंड है वो इतने के बराबर रेडियन के बराबर होता है, तो हमको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, सीधा 1920 को लीजिए, इसकी जगह एक, एक है ना ये, मतलब 1920 into four point eight five into ten to power minus six कर दीजिए, आपका रेडियन में आ जाएगा। तो अल्फा निकालने की जरूरत नहीं, वो आपके पास है ही। ये सीधा formula लगाइए, alpha equal to D by capital D, और स्मॉल डी निकालना है हमको, तो इसका निकालना है, है ना। ये डिस्टेंस कैपिटल डी, अल्फा भी अभी निकाल लिया, यहाँ रख दीजिए, वैल्यूज आएगी 1.393 into ten to the power nine metre. अब मेजरमेंट करना है हमें बहुत छोटे डिस्टेंस का, बहुत छोटे डिस्टेंस का, यानी कि मान लीजिए साइज ऑफ मॉलिक्यूल का, तो बहुत छोटा डिस्टेंस मेजर करना है, जैसे साइज मॉलिक्यूल का है ten to power minus eight, ten to power minus ten metre, तो ये ना तो यहाँ वर्नियर कैलिपर भी यूज कर सकते हैं या कोई माइक्रोमीटर स्क्रू गॉज कर सकते हैं, क्योंकि ये इंस्ट्रूमेंट इतना तक नहीं जाएंगे, ten to power minus five तक जाता है बस। तो कुछ स्पेशल मेथड हमें लगाना होगा। तो जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है ये विजिबल लाइट यूज करता है। विजिबल लाइट की रेंज क्या होती है? फोर हंड्रेड, फोर थाउजेंड ए से सात हजार ए तक, और जो ए जो जिसके ऊपर गोला देख रहे हैं वो होता है ten to power minus ten metre. तो मैं इसको बोलता हूं 400 नैनोमीटर से लेकर 700 nanometre, ten to power minus nine metre. मैंने एक जीरो कर, कर दिया इसलिए इसको नैनो बना दिया, ten to power minus nine कर दिया। तो जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप है वो तो रिजॉल्व नहीं कर सकता जो पार्टिकल है जो 4000 एमस्ट्रॉन्ग से या ए से नीचे है। तो जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, ये इलेक्ट्रॉन बीम यूज़ करता है, विजिबल लाइट यूज़ नहीं करता ये। तो जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है उसका रेजोल्यूशन है पॉइंट सिक्स, तो ये रिजॉल्व कर सकता है एटम्स को और मॉलिक्यूल उसके अंदर जो है, राइट। अब इसमें क्या है कि आप एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है इसमें कि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है इसमें इलेक्ट्रॉन एक वेव की तरह बिहेव करता है, इस तरीके से, पार्टी, पार्टिकल की तरह नहीं। तो आज के समय में जो टनलिंग माइक्रोस्कोप है इनको डेवलप किया गया नैनो टेक्नोलॉजी जब पढ़ी जा रही है, और इसका बड़ा हाई रेजोल्यूशन है ताकि हम जो साइज है, छोटे छोटे साइज है, उनको हम एस्टिमेट कर सकें। तो एक और मेथड तरीका समझ लीजिए, जो साइज है मॉलिक्यूल का उसे हम कहते हैं मोनोमोलिकुलर लेयर। इसमें क्या करते हैं, जो थिकनेस है मॉलिक्यूलर लेयर की उसको हम मेजर करते हैं ताकि जो साइज है वो मॉलिक्यूलर का हम जान सके। जैसे एग्जांपल देता हूं आपको, जो थिकनेस है या मोटाई है जो लेयर की, स्टेरिक एसिड, वो किसी एक डेफिनेट वैल्यू से, एक सर्टेन डेफिनेट वैल्यू है उससे कम नहीं हो सकती। अब हम मान ले कि जो फिल्म है वो उसकी यूनिट है वन मॉलिक्यूलर थिकनेस, ये साइज बन जाएगी, डायमीटर बन जाएगी मॉलिक्यूल की। तो physics में हम बहुत छोटे डिस्टेंस से लेकर बहुत बड़े डिस्टेंस से तक जाते हैं। यानी जो साइज है न्यूक्लियस का वो ऑर्डर है टेन की पावर माइनस फोर्टीन मीटर, गैलेक्सी का साइज देखेंगे तो दस की घात इक्कीस मीटर। तो इसके लिए हम स्पेशल यूनिट लेंथ के लिए जो शॉर्ट है लॉन्ग डिस्टेंस के लिए निकालेंगे। जैसे एक फर्मी है ten to the power minus fifteen metre, बहुत छोटा डिस्टेंस है ये, one F M. One angstrom, one A की पावर जो आप एक के ऊपर जो गोला देख रहे हैं इसको हम एमस्ट्रॉन्ग बोलेंगे, टेन की पावर माइनस टेन मीटर। तो एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट भी है one A U, capital A U है ये, ये one point four nine six into ten to the power eleven metre. ये है एवरेज डिस्टेंस सन का अर्थ से, उसको हम कहते हैं वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कितना हुआ हमने अभी भी देखा। एक लाइट ईयर कितना होता है, लाइट एक ईयर में कितना ट्रेवल करती है, nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। एक पारसेक क्या होता है, three point zero eight into ten to the power sixteen. तो एक पारसेक एक डिस्टेंस है, एक angstrom unit at which the distance at which एक एमस्ट्रॉन्ग यूनिट ये सबटेंड करेगी एंगल एग्जैक्टली एक सेकेंड आर्क का, यानी कि एक सेकेंड है, एक सेकेंड हम सीख चुके हैं, एक मिनट एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक एमस्ट्रॉन्ग यूनिट इतनी होती है कि वो एक सेकेंड का डिस्टेंस सबटेंड करे किसी भी डिस्टेंस पे, ठीक। तो ये पारसेक, ये वाला डिस्टेंस जो होगा एक पारसेक होगा, ये एक डिग्री, एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट ये एक पारसेक के बराबर होगा। अब देखिए L, L equal to R theta होता है, यहां पर हम रख दीजिए तो आर क्या होगा, एल बाय थीटा, इसकी जगह वन ए यू और इसकी जगह वन सेकेंड, इन दोनों की वैल्यू आपको पता है, यहाँ रख दीजिए इन दोनों को मिला के, और आपके पास वन पार्सेक की वैल्यू आ जाएगी। मास का मेजरमेंट कैसे करेंगे तो इसके बारे में हम डिस्कशन अगली बार करते हैं, क्योंकि काफी चीजें हमने देख ली और इसको हम धीरे धीरे आगे बढ़ाएंगे और लास्ट में आप देखेंगे कि आप किसी भी चीज की यूनिट बनाने लगेंगे अपने आप। तब तक के लिए शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।